क्या आप जानते हैं? आपका बड़ता मुटापा आपके लिए जान लेवा थाबित हो सकता है जी हाँ, नरसर हाली में हुई एक स्टडी में ये सामने आया है कि मुटापे के कारण कैंसर के मरीजों की संख्या भी कई गुना बढ़ रही है इस स्टडी के लगबग 4.1 मिलियन पाटिसिपेंट्स को शामिल किया गया जुसके बाद सामने आया कि मुटापे से जुड़े कैंसर दस में से चार लोगों में पाया जा सकता है इस रिसर्च में 30 तरह के कैंसर को मुटापे से भी जोड़ कर देखा गया पहले मुटापे से जुड़ी 13 तरह की खतरनाक बेमारियां हो सकती थी हलाकि अब ये संक्या 32 हो गई है मुटापे से कौन से कैंसर का खतरा जादा बढ़ता है और इससे खुट को कैसे बचाया जा सकता है इस पर हमने बात की डॉक्टर रमन नारण से जो की सीनियर कंसल्टेंट मेडिकल और्कलाजिस्ट है अपनी दिन चर्रेया में कुछ असान तरीके अपनाने चाहिए ताकि हमारा मुटापा कम हो और सासा कैंसर का रिस्ट भी कम हो मुटापे से नहीं से केवल कैंसर का रिस्ट कम होता है बलकि कैंसर के वापस आने के अफसरों को भी कम करता है तो कुछ असान तरीके क्या है जैसे कि बैलेस डाइट अपनाना जिसमें फल, अहार, सबजियां ये सब की मात्रा जादा, ठीक से सोना, प्रते दिन 30 से 40 मिंट वयाम करना, तनाव मुक्त रहे, अगर ये सब असान तरीके हम अपने दिन चरह में अपनाएंगे, तो हम कैंसर कर करेंस और मुटाप बेकरेंस, दोनों इस कम कर सब, एक्सपर्ट के बताएंगे, इन टेप्स को फॉलो कुरें और अपना मुटापा कंट्रोल में लाएं, उमीद करते हैं, आपको वीडियो पसंद आई, यूगी कमेंट करके जरूर बताएं, और हेल्सेजरी तरह के और भी